जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में आज़ाद भारत की पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति, राष्ट्रीय शिक्षा नीति national education policy 1968 के बारे में। यह शिक्षा नीति 24 जुलाई 1968 को घोषणा की गई थी और इस शिक्षा नीति की खासियत क्या थी, सबसे पहले जानते हैं कि शिक्षा नीति की ज़रूरत क्या थी। दोस्तों यह बात है उन्नीस सौ अड़सठ की। उन्नीस सौ अड़सठ मतलब हमारे देश की आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई और 20 से 21 साल के बाद ये शिक्षा नीति आई। तो ये शिक्षा नीति क्यों आई? उन्नीस सौ सैंतालीस में जब अंग्रेजों के खिलाफ भारत में एक विद्रोह की भावना थी और हम आज अंग्रेजों को अपने देश से खदेड़ रहे थे, भगा रहे थे, वापस भेज रहे थे, तो उन्होंने हमारी शिक्षा व्यवस्था को किस हाल में छोड़ा होगा, आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मान लीजिए कि आप किसी के घर में किराएदार की तरह रह रहे हैं और आपका मकान मालिक से कुछ अच्छा नहीं है, आपका मकान मालिक से बन नहीं रहा, मकान मालिक आपको कह रहा है कि घर खाली करो, तो क्या आप उस मकान का मेंटेनेंस करवाएंगे निकलने से पहले, पेंट करवाएंगे, उसकी जो भी मरम्मतें हैं, चीज़ें हैं, मेंटेनेंस कराएंगे, या फिर कहेंगे भाड़ में जाए यह मकान, तुम तो मुझे खाली करा रहे हो तो मैं क्यों इसकी देखभाल करूं। तो बिल्कुल वही हाल थी कि भारत में विद्रोह की भावना थी और हम अंग्रेज़ों से लड़ रहे थे और हम उन्हें इस देश से भगा रहे थे, तो अंग्रेज़ों ने बिल्कुल शिक्षा व्यवस्था को लचर बना दिया था। तो इसी चीज़ को सुधार के लिए 29 जून 1966 को एक कोठारी आयोग की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया। इस आयोग से रिपोर्ट मांगी गई कि देश में शिक्षा व्यवस्था कैसे चल रही है और इसको कितने सुधार करने की ज़रूरत है। तो बिल्कुल 9 महीने के बाद 5 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ को यह कमेटी एक अपनी रिपोर्ट सौंपती है। उसके बाद से सरकार इस रिपोर्ट के आधार पर भारत में शिक्षा नीति लागू करती है, भारत में शिक्षा को सुधार के लिए 24 जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी के। इस, ये पूरा रिपोर्ट 9 पन्ने का था और जिसमें 17 मूल तत्व थे। उन 17 मूल तत्व या मूल बिंदु उन्हीं के आधार पर आगे की शिक्षा नीति को क्रियान्वित करना था देश की भविष्य की शिक्षा के लिए और उस समय के वर्तमान शिक्षा शिक्षार्थियों के लिए। तो आइए जानते हैं कि वह 17 मूल तत्व कौन थे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बात करेंगे पहले मूल तत्व की। तो पहला मूल तत्व था आपके शिक्षा के अधिकार के बारे में लेकर। भारत के संविधान में पैंतालीसवें अनुच्छेद में यह क्या कहा गया है कि भारत के हर एक बच्चे को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है, ये शिक्षा उसके लिए अनिवार्य है। तो उसी चीज़ को क्रियान्वित करने के लिए जो पहला मूल तत्व था कि भारत में 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा व्यवस्था निःशुल्क और अनिवार्य कर दी जाए, यानी हर बच्चे को ये हक है कि वो शिक्षा प्राप्त कर सकता है। दूसरा क्या था? दूसरा था दोस्तों कि भाषा का विकास, मतलब जो भी आपकी क्षेत्रीय भाषा है ना उसको दबाया ना जाए, क्योंकि अंग्रेजों के आने के बाद ना हम अंग्रेजी भाषा को एक बहुत बड़ा भाषा मानने लगे, शायद उस चीज़ को अभी तक हम जारी रखते हैं। लेकिन इस शिक्षा नीति में कहा गया कि चाहे जिसका जो भी क्षेत्रीय भाषा हो, हिंदी, भोजपुरी, गुजराती, मराठी, बंगाली, जो भी उसका क्षेत्रीय भाषा है ना, एक शिक्षक यह कार्य करे कि उन बच्चों को जो चीज़ें समझाएं उनके क्षेत्रीय भाषा में समझाएं, क्योंकि क्षेत्रीय भाषा में चीज़ें जल्दी समझ में आती है। मैं एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपको कोई इंग्लिश में कोई कह दे कि यार I am not all right, मतलब it's fine you are not all right, लेकिन कोई कह दे कि यार ज़िंदगी में कुछ अच्छा नहीं चल रहा, सब खराब चल रहा है यार, ज़िंदगी तबाह हो गई है, तो अरे क्या हुआ, मतलब आपके मुंह से निकलेगा कि अरे क्या हुआ। वजह ये है ना कि हम अपने क्षेत्रीय भाषा और अपने राष्ट्रीय भाषा से इतने जुड़े हुए होते हैं कि उस शब्दों के मतलब को समझते हैं। तो इसीलिए जो दूसरा इसमें मूल तत्व था कि वो भाषाओं के विकास पे बल दिया गया कि जो भी आपका क्षेत्रीय भाषा हो उस पर बल दिया जाए, राष्ट्रीय भाषा पे बल दिया जाए और एक अन्य भाषा व्यावसायिक भाषा पे भी जोर दिया जाए। तो भाषा के विकास के बारे में दूसरा मूल तत्व रखा गया 1968 ईस्वी के इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति में। तीसरा था अध्यापक के अस्त्रों की उन्नति, मतलब एक अध्यापक के लिए पर्याप्त क्या चाहिए, उसके प्रशिक्षण के लिए क्या चाहिए, जब वो चीज़ों को पढ़ा रहा है तो लैब, प्रयोगशाला, शोध, संशोधन, संसाधन या शोध के लिए, रिसर्च के लिए, इन सारी चीज़ों की जो भी ज़रूरत हो एक अध्यापक को, तो एक अध्यापक के अस्त्रों की उन्नति करी जाए, एक अध्यापक को अच्छा प्रशिक्षण दिया जाए, ये सारी चीज़ों के बारे में बात हुई। अगला पॉइंट देख, देखो कुछ पॉइंट ऐसे हैं जिसको आप ऑलरेडी समझ सकते हैं, तो उस पॉइंट को हम बस देख लेते हैं। अगला पॉइंट क्या था, शैक्षिक अवसरों की समानता, हर एक वर्ग के लिए, बालक के लिए, बालिका के लिए शैक्षिक जो वर्ष है उसकी समानता रखी जाए, हर एक लोग शिक्षा को प्राप्त कर सकते हैं। अगला पॉइंट था कि प्रतिभा का विकास किया जाए, किसी बच्चे के अंदर कोई अलग प्रतिभा हो, चाहे वो सिंगिंग हो, डांसिंग हो, और तो इस प्रतिभा प्रतिभा का भी विकास किया जाए, इसका भी सम्मान किया जाए, उसको उस प्रतिभा में, उस क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित किया जाए। दोस्तों कार्य अनुभव और समाज सेवा, समाज सेवा के लिए भी बल दिया गया कि छात्रों से समाज सेवा की विशेषता, समाज सेवा के महत्व के बारे में बताया जाए और उनको समाज सेवा के लिए प्रोत्साहित किया जाए। सातवां पॉइंट था कि विज्ञान के लिए शिक्षा दी जाए, मतलब शिक्षा का आधार एक वैज्ञानिक तौर पर रखा जाए कि अब हमारे देश से भी लोग पढ़ के एक विज्ञान बने और देश में वैज्ञानिक तरीके से जो भी चीज़ें चल रही हैं, उस समय सबसे बड़ी समस्या थी कि पर्याप्त भोजन का इकट्ठा करना। तो वैज्ञानिक संसाधनों के माध्यम से हम और ज़्यादा से ज़्यादा खेती कर सकें और अपने देशवासियों के लिए फसल उगा सकें। तो सातवां पॉइंट था आपके वैज्ञानिक शिक्षा और आठवां पॉइंट था कि कृषि शिक्षा, मतलब कृषि के शिक्षा, कृषि के क्षेत्र में शिक्षा के माध्यम से हमारे देश के किसान ज़्यादा से ज़्यादा फल फल उगा सके। और पॉइंट देख लेते हैं, जैसे कि पुस्तकों का प्रकाशन, भारत खुद अपने, भारत देश में अपने पुस्तकों की प्रकाशन की जाए, अपने देश में इसकी छपाई की जाए और अपने देश के भलाई के लिए जो भी चीज़ें हों उसकी यहाँ पे बात की जाए। तो पुस्तकों के प्रकाशन की भी बात की गई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 में। दसवां पॉइंट है कि मूल्यांकन में सुधार किया जाए, जो मूल्यांकन की चीज़ है उसमें और बेहतरी की जाए ताकि बच्चे परीक्षा से डरे नहीं, एग्जाम से डरे नहीं, पढ़ाई से न डरे और लोग पढ़ते रहें। और माध्यमिक शिक्षा में सुधार, माध्यमिक शिक्षा में सुधार की जाए। विश्वविद्यालय स्तर की शिक्षा दी जाए, जो बच्चे विश्वविद्यालय स्तर की शिक्षा लेना चाहते हो, इंटरमीडिएट के बाद भी पढ़ना चाहते हो, तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति में इसका भी प्रावधान रखा गया कि विश्वविद्यालय स्तर की भी शिक्षा दी जाए। सत्रह मूल तत्वों में तेरहवां मूल तत्व था कि अंशकालीन शिक्षा और पत्राचार पाठ्यक्रम, मतलब एक ऐसा ऐसा पाठ्यक्रम की व्यवस्था की जाए जैसे बच्चों के अंदर खुद कुछ व्यवसाय की बात हो, कुछ रोजगार की बात हो, पत्रकारिता की बात हो, तो इस प्रकार की शिक्षा व्यवस्था भी रखा जाए। और चौदहवां पॉइंट दोस्तों, साक्षरता और प्रौढ़ शिक्षा का विचार।
पंद्रहवां खेल कूद और सोलहवां अल्पसंख्यकों के लिए शिक्षा, मतलब जिस सब वर्ग, जिस जाति की संख्याएं कम है, जो अल्पसंख्यक दर्जे में आते हैं, उनके लिए शिक्षा की व्यवस्था करना, ये सरकार की जिम्मेदारी तय की गई कि सरकार इसकी जिम्मेदारी ले कि अल्पसंख्यकों को भी बराबर शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार मिले। और लास्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है शिक्षा की संरचना रखी गई, मतलब शिक्षा की संरचना कैसी होनी चाहिए कि बच्चे कैसे क्लास डिवाइड करेंगे, तो यह संरचना डिसाइड की गई थी टेन प्लस टू प्लस थ्री, यानी कि दसवीं तक एक अलग बोर्ड होता था, उसके बाद दो सालों का बोर्ड, उसके बाद तीन सालों का बोर्ड। तो इस प्रकार से शिक्षा की संरचना की गई, जिसमें दस सालों तक स्कूल शिक्षा और फिर दो साल तक सेकेंडरी शिक्षा और फिर तीन साल के लिए आपका उच्च स्तरीय शिक्षा यानी कि डिग्री शिक्षा की बात करें। तो दोस्तों ये टोटल आपके सत्रह पॉइंट है, ठीक है। देखिए मैं सात सत्रह पॉइंट को मैं भी बहुत अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाया I believe, क्योंकि ये सत्रह पॉइंट ऐसे पॉइंट्स हैं जिसके बारे में बातें करें तो बहुत बड़ी चीज़ होती है। इन सत्रह पॉइंट्स के अंदर आपको लिखना क्या है, इस सत्रह पॉइंट के अपने अंदर चीज़ें क्या आती है, मैं इसकी स्क्रीन पे इसके फोटो शेयर कर देता हूँ और टेलीग्राम वाले साथियों को मैं इसका पीडीएफ बना के दे दूंगा। तो दोस्तों कहने की बात यह है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 में यह किस लिए आधारित की गई, क्योंकि कोठारी आयोग के बाद से जो उनको फीडबैक मिला था और जो उनकी सूचना मिली थी, सिफारिशें मिली थी, उसके आधार पर भारत की राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्र में शिक्षा को सुधार के लिए और शिक्षा को व्यापक स्तर पर लागू करने के लिए एक शिक्षा नीति की की घोषणा की गई थी, जिसके अंदर सत्रह मूल तत्व थे, ठीक है। तो ये सारे सत्रह मूल तत्व आपकी स्क्रीन पर, इसके अंदर क्या लिखना है इसका पीडीएफ मैं आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। अब अगर इसकी आपसे विशेषता पूछता है कि इसकी विशेषता क्या होगी, तो आपने देखा कि इन सत्रह पॉइंट में इसकी विशेषता ये है, इसकी खासियत ये है कि यह सत्रह पॉइंट में किन चीज़ों के बारे में बात कर रहा है। ये सत्रह पॉइंट्स आपको बता रहे हैं कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा की बात करती थी, यह क्षेत्रीय भाषाओं को प्रोत्साहन देती थी, भाषा के विकास की बात करती थी, कृषि और इंजीनियर यानी कि आधुनिक चीज़ों की बात करती थी, और आपने खेल कूद का बढ़ावा देखा, अल्पसंख्यकों के लिए शिक्षा देखा और शिक्षा की समानता देखी। तो ये सारी चीज़ें इस शिक्षा नीति की विशेषताएं थी। उम्मीद करते हैं दोस्तों चीज़ें आपको समझ में आएंगी। समझ कब आएगी? जब आप एक बार सेल्फ स्टडी करेंगे। मेरा बस ये मतलब था कि मैं चीज़ों को एक बार आपसे बता दूं, आपको समझाने की कोशिश करूं, लेकिन असल समझ तब आएगा जब आप एक बार सेल्फ स्टडी करेंगे। तो इसके पीडीएफ मैं आपको शेयर कर दूंगा, बाकी इसके नोट्स आपको गूगल्स पे भी मिल जाएंगे, आपके बुक्स में मिल जाएंगे। एक बार सेल्फ स्टडी करिएगा और इस पॉइंट को क्लियर कर लीजिएगा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 क्या थी और किस प्रकार से देश की पहली शिक्षा नीति लागू की गई। दोस्तों एग्जाम पॉइंट्स ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार रिपीटेड सवाल पूछा गया है। बाकी एक विद्यार्थी को और खासतौर पर उन विद्यार्थी को जो कि भविष्य में शिक्षक बनना चाहते हैं, उनके लिए इन सारी चीज़ को जानना तो बेहद ही ज़रूरी है। तो दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको कुछ चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर हाँ तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें, और अगर अभी तक आपने चैनल से सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल से जुड़ जाइए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों तक भी शेयर करिए। मुझे एक अच्छी टीम की ज़रूरत है, मुझे लोगों की ज़रूरत है, मुझे थोड़ी सी सपोर्ट और थोड़ी सी मोटिवेशन की ज़रूरत है। और मुझे पक्का पता है आप बहुत अच्छे व्यूअर्स हैं, आप वो शेयर जरूर करते हैं और लाइक और कमेंट जरूर करते हैं। तो इस वीडियो को हम यही ख़त्म करेंगे। अगले वीडियो में हम देखेंगे कुछ अन्य शिक्षा नीतियों के बारे में। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, सेल्फ स्टडी जरूर करिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।